Good afternoon viewers, मेरा नाम अभिशेक पांडे है, मैं Aspiring Life Consultants Private Limited में काम करता हूँ आज मैं आप लोगों से दो बहुत बड़ी announcement शेयर करने वाला हूँ जो की हमारे HRD Minister रमेश ओकरियाल निशांग जी ने दिया है यह announcement जो उन student के लिए है जो NEET का exam देने वाले हैं इस साल 2020 में और जो JEE का exam देने वाले हैं 2020 में NEET का exam जो 3rd में को होने वाला था, अब वो 26th July 2020 को होगा और JEE का exam भी postponed होके अब July में होगा, उसके dates हैं 18th, 20th, 21st, 22nd और 23rd और जो JEE advanced exam देने जा रहे थे, उनका exam अगस्त में होगा, लेकिन date अभी तक final नहीं आई है तो जो student इस साल NEET का exam देने वाले हैं और joint entrance exam देने वाले हैं वो student अपने friends के साथ जबूर शाय करिए और अपने last revision में लग जाईए अब आते हैं गाईस 2021 के exams के उपर, जो students अपना exam 2021 को plan कर रहे हैं NEET का और joint entrance exam का, उनकी लिए एक बहुत अच्छी खबर है उनका syllabus reduce कर दिया गया है government के तरफ से चौकि यह जो time waste हुआ है अभी और वो अनोंने अपना पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं या किसी तरह नहीं पढ़ पा रहे हैं उसके लिए तो guys अगर in future कोई भी update होता है आपकी new exams को लेकर या आपकी JE exam को लेकर तो मैं definitely आपसे share करूँगा और हमारे चैनल को जरूर subscribe करिए like करिए ताकि मैं आपको और updates देता रहा हूँ Thank you so much guys